Hello friends, welcome to our YouTube channel TaiyariBeginners ki. इस वीडियो के माध्यम से आपको टॉप 50 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो आपके bed entrance exam के लिए बहुत ही रिलेवेंट होंगे और और भी कोई एग्ज़ाम आप दे रहे हो जिसमें जीके का पोर्शन आता है तो उसके लिए भी ये वीडियो देख सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के विकिरण का पराबैंगनी प्रकाश किसकी परत के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में नहीं पहुंच पाता? ए ऑप्शन है ऑक्सीजन, बी ऑप्शन है हाइड्रोजन, सी ऑप्शन है ओजोन, डी ऑप्शन है हीलियम। तो C is the correct answer. सूर्य के विकिरण का पराबैंगनी प्रकाश ओजोन परत के कारण पृथ्वी के वायुमंडल पर नहीं पहुंच पाता है। ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री और ओजोन का क्षरण जो नष्ट हो रही है ओजोन वो सी एफ सी के कारण हो रही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण, जो कि एसी से रिलीज़ होती है और फ्रिज के द्वारा रिलीज़ की जाती है। ठीक है, तो ये ओजोन का क्षरण कर रही है। अगला क्वेश्चन है, किस चीज़ को अधिक खाने से ही पृथ्वी की अधिक जनसंख्या का भरण पोषण किया जा सकता है? ए ऑप्शन है बड़े भेड़ बकरे का मांस, बी ऑप्शन है अंडे, सी ऑप्शन है वनस्पति उत्पाद, डी ऑप्शन है गोमांस। तो C is the correct answer. अगर आप केवल वनस्पति प्रोडक्ट ही खाएंगे उससे भी जनसंख्या का भरण पोषण किया जा सकता है, पर ऐसा नहीं हो पा रहा है। वेजिटेरियन से ज़्यादा लोग नॉन वेजिटेरियन हैं। अगला क्वेश्चन है, पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में आयोजित की जाती है? तो ये तो सभी को पता होगा, भगवान जगन्नाथ के सम्मान में पुरी में रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है। और पुरी जो है वो आपके उड़ीसा राज्य में है। उड़ीसा राज्य जो है उसकी कैपिटल होती है भुवनेश्वर। सीएम यहाँ पर नवीन पटनायक जी हैं। राज्यपाल वर्तमान में वहाँ पर गणेशी लाल जी हैं। ओडिशा डे या उत्कल डे एक अप्रैल को मनाते हैं, तो ये भी याद रखिएगा, कभी पूछ लिया जाए तो। ओके, अगला क्वेश्चन है, गगन नारंग जिन्होंने लंदन ओलंपिक 2012 में कांस्य पदक जीता किस रूप से प्रसिद्ध हैं? तो ये ऑप्शन है motor car racer, B option है क्रिकेटर, सी ऑप्शन है air rifle shooter, D option है फुटबॉलर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा C option, air rifle shooter. Gagan Narang ji air rifle shooter हैं, इन्हें 2012 में ओलंपिक में कांस्य पदक भी प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं? ए ऑप्शन है चीन, बी ऑप्शन है फ्रांस, सी ऑप्शन है रूस, सॉरी ए ऑप्शन है कनाडा, चीन, फ्रांस, यूएसए, यूके। हम तो तुरंत से परमानेंट सदस्य ही बताने लगे थे, तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चीन, फ्रांस, रूस, यूएसए, यूके। इसको आप ट्रिक से भी याद रख सकते हो, फ्रेश अचार, F R E S H A C H A R, fresh अचार से भी याद रख सकते हो, फ्रांस, रूस, USA, UK and China. Okay, तो ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्न में से किस नगर में दे, दो रेलवे जोन हैं? ए ऑप्शन है हुबली, बी ऑप्शन है न्यू दिल्ली, सी ऑप्शन है मुंबई, डी ऑप्शन है जबलपुर। तो D is the correct answer.
इसके दो रेलवे जोन हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व कितना है? ए ऑप्शन है 325, बी ऑप्शन है 382, सी ऑप्शन है 372, डी ऑप्शन है 382। तो इसका D is the correct answer. Okay, 2011 की सेंसस के अनुसार जनसंख्या का घनत्व 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रकार की सरकार में वह बराबर बालों में पहला होता है, वह कौन है? ए ऑप्शन है राष्ट्रपति, बी ऑप्शन है प्रधानमंत्री, सी ऑप्शन है विपक्ष का नेता, डी ऑप्शन है निचले सदन का अध्यक्ष। संसदीय प्रकार की सरकार में प्रधानमंत्री बराबर बालों में पहला होता है, तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपए का अंतिम बार अवमूल्यन कब किया गया? तो ए ऑप्शन है 1966 में, बी ऑप्शन है 1991 में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे में और डी ऑप्शन है 2000 में। इस क्वेश्चन के हिसाब से तो यही हो जाएगा 1991। अगर इसके बाद उसमें अगर ऑप्शन दिया जाए 2017, तो 2017 पे ज़रूर टिक कीजिएगा, क्योंकि नोटबंदी जो हुई थी 2017 में हुई थी, आपको याद होगा। इसमें 1991 दिया गया है तो ये याद रखिएगा। अगर 2017 दिया होता तो अंतिम बार 2017 में अवमूल्यन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता? तो आप सभी को पता होगा भारतीय रिजर्व बैंक में कोई भी व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता, क्योंकि ये बैंकों का बैंक है, कह सकते हो फादर ऑफ बैंक्स। ओके, अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन से रंगीन कार्यक्रमों की शुरुआत कब से हुई? ये ऑप्शन है 1971, बी ऑप्शन है 1975, सी ऑप्शन है 1985 और डी ऑप्शन है आपका 1984। तो C is the correct answer. Doordarshan में रंगीन कार्यक्रमों का जो प्रारंभ हुआ था वो 1982 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, एकमात्र वेद जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है वह कौन सा है? तो ए ऑप्शन है ऋग्वेद, बी ऑप्शन है यजुर्वेद, सी ऑप्शन है सामवेद, डी ऑप्शन है अथर्ववेद। तो इसका जो बी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यजुर्वेद को गद्य और पद्य दोनों ही में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर अवस्थित है? तो कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र जो है कहाँ पर है? ए ऑप्शन है कर्नाटका, बी ऑप्शन है तमिलनाडु, सी ऑप्शन है गुजरात और डी ऑप्शन है राजस्थान। तो इसका जो ए ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, का फॉर कैगा, का फॉर कर्नाटका।
कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर है? तो ये आपको कर्नाटक राज्य में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, गुड फ्राइडे मनाया जाता है। ए ऑप्शन है ईसा मसीह का शहीदी दिवस, बी ऑप्शन है ईसा मसीह का जन्म दिवस, सी ऑप्शन है बड़ा दिन होने के कारण, डी ऑप्शन है छोटा दिन होने के कारण। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, ईसा मसीह का शहीदी दिवस गुड फ्राइडे के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? ए ऑप्शन है केरल, बी ऑप्शन है तमिलनाडु, सी ऑप्शन है असम, डी ऑप्शन है कर्नाटका। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पोंगल जो है तमिलनाडु में मनाया जाता है। केरल की अगर बात करें तो यहाँ ओणम मनाते हैं, ओणम, और यहाँ पोंगल भी मनाया जाता है, ठीक है। असम में बिहू त्यौहार मनाते हैं, बिहू, ठीक है। और कर्नाटक में यक्षगान लोक नृत्य होता है। अगला क्वेश्चन है, पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? ए ऑप्शन है राष्ट्रपति, बी ऑप्शन है प्रधानमंत्री, सी ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष और डी ऑप्शन है आपका गृह मंत्री। तो A is the correct answer. पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन राष्ट्रपति करता है। पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। अगला क्वेश्चन है, हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे किए गए थे? ए ऑप्शन है झांसी, बी ऑप्शन है नागपुर, बी और नागपुर व त्रावणकोर, बी ऑप्शन है झांसी, नागपुर व सतारा, सी ऑप्शन है झांसी, सतारा व मैसूर, डी ऑप्शन है मैसूर, सतारा व भावनगर। तो B is the correct answer. हड़प नीति के अंतर्गत झांसी, नागपुर और सतारा को विलय किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो इस क्वेश्चन को तो बताने की आवश्यकता ही नहीं, केवल हमारा उत्तर प्रदेश ही है जहां लोकसभा और राज्यसभा में सबसे ज़्यादा सीटें हैं। लोकसभा में 80 सीट्स हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, जो कि सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा हैं, तो ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नोक्त भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? ए ऑप्शन है प्रस्तावना, बी ऑप्शन है मूल अधिकार, सी ऑप्शन है आपका राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत और डी ऑप्शन है सातवीं पालिका। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, राज्य के नीति निदेशक तत्व। राज्य के नीति निदेशक तत्व से क्वेश्चन और पूछा जाता है कि हमारे संविधान में ये कहाँ से लिए गए हैं, तो ये लिए गए हैं आयरलैंड से, तो ये याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? संशोधन प्रक्रिया, अब एक चीज़ याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा गोल्ड माइंस जो है वो कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। मतलब कि सोने की खान है वो कहाँ पर है? दक्षिण अफ्रीका में। तो सबसे ज़्यादा जो संशोधन की प्रक्रिया ली गई है हमारे संविधान में भारत के अंदर से, तो वो दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। ओके, अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विश्व वित्त मंत्री कौन थे? तो ये भी क्वेश्चन सभी को पता होगा कौन थे, तो डॉक्टर जॉन मथाई जो हैं स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, ठगी प्रथा का उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल कौन थे? ए ऑप्शन है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, बी ऑप्शन है Lord William Bentinck, C option है लॉर्ड डलहौजी, डी ऑप्शन है लॉर्ड रिपन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा B option, Lord William Bentinck ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल थे। कॉर्नवालिस में जो हमारे यहाँ सिविल सर्विसेज परीक्षाएं होती उनसे संबंधित थे, जो विलय नीति थी वो डलहौजी ने दी थी। अगला क्वेश्चन है, किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया? ए ऑप्शन है जहांगीर, बी ऑप्शन है शाहजहां, सी ऑप्शन है औरंगजेब, डी ऑप्शन है नन ऑफ these. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा, शाहजहां के कार्यकाल में मुगलों के हाथ से कंधार हमेशा के लिए निकल गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहा जाता है? तो संगमरमर का काल किसे कहा जाता है? तो शाहजहां के शासनकाल को संगमरमर का काल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? ए ऑप्शन है विजय लक्ष्मी पंडित, बी ऑप्शन है सुचेता कृपलानी, सी ऑप्शन है सरोजिनी नायडू, डी ऑप्शन है राजकुमारी अमृत कौर। तो D is the correct answer. बाकी इसमें जो ऑप्शन में महिलाएं दी गई हैं ये भी प्रथम महिला ही बनी थी। सुचेता कृपलानी जो है उत्तर प्रदेश की प्रथम मुख्यमंत्री बनी, सरोजिनी नायडू जो है उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल बनी, किसी भी राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू जी बनी, मतलब कि, और सुचेता कृपलानी जी उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। विजय लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र सभा में अध्यक्ष चुनी गई थी और ये जवाहरलाल नेहरू की सिस्टर थी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे की रचयिता कौन है? ये ऑप्शन है नरसिंह नरसिंह मेहता, बी ऑप्शन है वल्लभाचार्य, सी ऑप्शन है कबीर दास, डी ऑप्शन है सूरदास। तो A is the correct answer. Vaishnav Jan To Tene कहिए जो पीर पराई जाने रे, तो A option is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? ए ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, बी ऑप्शन है doctor Manohar Lal Lohia, C option है अबुल कलाम आज़ाद, डी ऑप्शन है सरोजनी नायडू। तो B is the correct answer. Guilty man of India's partition doctor Ram Manohar Lohia के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? ए ऑप्शन है शेरशाह, बी ऑप्शन है अकबर, सी ऑप्शन है शाहजहां, डी ऑप्शन है हुमायूं। तो A is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा की दक्कन की विजय प्रा, प्रा, दक्कन की विजय प्राप्त की थी? ए ऑप्शन है अशोक, बी ऑप्शन है आपका चंद्रगुप्त, सी ऑप्शन है बिंदुसार और डी ऑप्शन है आपका कुणाल। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। वीडियो पॉज कीजिए और इसका आंसर दीजिएगा, नहीं दे रहे हैं तो हम ही बता देते हैं। चंद्रगुप्त राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी। ओके, अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहे थे? ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी के, बी ऑप्शन है इल्तुतमिश के, बी ऑप्शन है मोहम्मद बिन तुगलक के, सी ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक के। तो इसका जो सही आंसर होगा सभी को पता होगा। तो जो तानश सॉरी जो अमीर खुसरो साहब थे, जो कि तबला के आविष्कारक थे, ये अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहा करते थे और इनका जो जन्म स्थान है एटा जिला पटियाली उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, वन रोपण प्रक्रिया है। ए ऑप्शन है वन साफ करने की और पेड़ लगाने की, पेड़ काटने की, वन संसाधनों संसाधनों को एकत्र करने की। तो ये तो सभी को पता होगा, वन रोपण मतलब पेड़ लगाने की प्रक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन है, बाहरी वायुमंडल में ओजोन की परत हमारी मदद करती है। तो ये तो अभी हमने बताया ही था, तो ये इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण करने में जो ओजोन परत है हमारी सहायता करती है। अगला क्वेश्चन है, मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ क्या है? ए ऑप्शन है सांध्य प्रकाश, बी ऑप्शन है उदीयमान सूर्य, सी ऑप्शन है बहुत चमकदार चंद्रमा, डी ऑप्शन है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना मध्य रात्रि सूर्य कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में वायरस होता है। ए ऑप्शन है सिलिकॉन पर आक्रमण करने वाला रसायन, बी ऑप्शन है सूक्ष्म जीव जो समेकित परिपथों में बाधा डालता है, सी ऑप्शन है वे प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हानि पहुंचाता है, डी ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, वह प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हानि पहुंचाता है कंप्यूटर वायरस कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसको आरबीसीज का कब्रगाह कहा जाता है? ए ऑप्शन है यकृत, बी ऑप्शन है अस्थि मज्जा, सी ऑप्शन है प्लीहा, डी ऑप्शन है परिशेषिका। तो C is the correct answer और सभी को पता भी होगा। तो आरबीसीज के ग्रेवयार्ड जो है प्लीहा को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह सरलता से मिल जाता है। बी ऑप्शन यह सस्ता और हानिकारक नहीं है। सी ऑप्शन है इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है। डी ऑप्शन है जल को गर्म करना आसान है। तो C is the correct answer. इसकी विशिष्ट ऊष्मा जो होती है अधिक होती है। तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि इसकी विशिष्ट ऊष्मा जो होती है बहुत अधिक होती है। अरे आपने देखा होगा एक इस तरह का थैला होता है, इस तरह का, और उससे सिकाई वगैरह करते हैं ना। अगला क्वेश्चन है, पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? ए ऑप्शन है आसंजक बल का अभाव, बी ऑप्शन है पृष्ठ तनाव, सी ऑप्शन है आपस में मिल नहीं सकते, डी ऑप्शन है तेल की अपेक्षा जल हल्का होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए ऑप्शन, आसंजक बल का अभाव। पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण आसंजक बल का अभाव होता है। अगला क्वेश्चन है, अधातुओं में निम्न में से कौन सा गुणधर्म सामान्यतः पाया जाता है? ए ऑप्शन है भंगुरता, बी ऑप्शन है चालकता, सी ऑप्शन है तन्यता और डी ऑप्शन है आघात वर्घ्यता। तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, जो भंगुरता होती है वो अधातुओं में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? ए ऑप्शन है हाइड्रोजन, बी ऑप्शन है मैथेन, सी ऑप्शन है आपका एथेनॉल, डी ऑप्शन है ब्यूटेन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा hydrogen. A is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? तो ए ऑप्शन है थायमीन, बी ऑप्शन है हीमोग्लोबिन, सी ऑप्शन है राइबोफ्लेविन और डी ऑप्शन है आपका डेक्सट्रोस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा? राइबोफ्लेविन। ओके, विटामिन बी का नाम अगर पूछ लिया जाए तो थायमीन होता है और विटामिन बी टू का नाम राइबोफ्लेविन हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग होता है। ए ऑप्शन है क्लोम गिल में, बी ऑप्शन है वातक ट्रेकिया में, सी ऑप्शन है पुस्त फुफ्फुस, डी ऑप्शन है फुफ्फुस कोश में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, ट्रेकिया में इसका श्वसन अंग होता है इसलिए ये जल में जीवित नहीं रह सकता है। अगला क्वेश्चन है, पुरुष में मरकरी के विषाक्तन से कौन सा रोग होता है? तो मरकरी से कौन सा रोग हो जाएगा? ए ऑप्शन है ब्लैक लंग, बी ऑप्शन है एर्सेनिकोसिस, सी ऑप्शन है मीना माता, डी ऑप्शन है ताई इताई। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, मरकरी के जो पॉइजनस हो जाता है, मरकरी का जो पॉइजन होता है उससे आपको मिनी माता रोग हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, गुणसूत्रों में होते हैं। ए ऑप्शन है डीएनए और लिपिड्स, बी ऑप्शन है आरएनए और अमीनो एसिड्स, सी ऑप्शन है डीएनए और प्रोटीन, और डी ऑप्शन है आरएनए और शुगर। तो इसका जो सी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? सभी को पता होगा, यूरोक्रोम के कारण होता है। और जो रिलीज़ होती है, जो यूरिन है जो रिलीज़ होती है वो यूरेथ्रा के द्वारा रिलीज़ होती है, ये याद रखिएगा, यूरेथ्रा के द्वारा रिलीज़ होती है। अगला क्वेश्चन, अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है। ये ऑप्शन है गारो खासी एवं जयंतिया की पहाड़ियों में, बी ऑप्शन है छोटा नागपुर पहाड़ियों में, सी ऑप्शन है कोरोमंडल तट पर, डी ऑप्शन है मालवा के पठार में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, कोरोमंडल तट पर अक्टूबर नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन है, जैद मौसम में उगाई जाने वाली फसल है। तो जैद मौसम में कौन सी फसल उगाई जाती है, मतलब कि जायद में, तो इसका ए ऑप्शन है तरबूज, बी ऑप्शन है सोयाबीन, डी ऑप्शन है मक्का, डी और सी ऑप्शन है मक्का, डी ऑप्शन है पटसन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। तरबूज जो है जायद की फसल में उगाई जानी फसल वाली फसल है। तरबूज है, खरबूज है, ककड़ी है, खीरा है, और ये सभी जो है जायद की फसल में उगाई जाने वाली फसलें हैं। अगला क्वेश्चन है अक्टूबर माह में, ये तो हम बता ही चुके हैं आपको। अगला क्वेश्चन है अल्टा विस्टा है एक, ए ऑप्शन है प्रोग्राम, बी ऑप्शन है सॉफ्टवेयर, सी ऑप्शन है ब्राउज़र, डी ऑप्शन है सर्च इंजन। तो एस अल्टा विस्टा जो है एक सर्च इंजन है। अगला क्वेश्चन है हीरे का एक कैरेट किसके बराबर होता है? ए ऑप्शन है सौ एम जी, बी ऑप्शन है एक सौ पचास एम जी, सी ऑप्शन है दो सौ एम जी, डी ऑप्शन है दो सौ पचास एम जी। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, हीरे का एक कैरेट दो सौ एम जी के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। ऑप्शन है जल में भोजन के कणों की विलयता को बढ़ाना, बी ऑप्शन है भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना, सी ऑप्शन है पकाने की प्रक्रिया को सरल बनाना, डी ऑप्शन है भोजन को स्वादिष्ट बनाना। तो B is the correct answer. आहार में लवण का मुख्य उपयोग होता है भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना। तो ये थे हमारे आज के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके जो भी फ्रेंड्स हैं फे-, फेसबुक व्हाट्सएप पर उन्हें रिकमेंड ज़रूर कीजिएगा। आप जो सीख रहे हैं आपके मित्र भी सीखें और आपकी तैयारी अच्छी होती जाए। उन्नीस मई को आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम तक आपकी तैयारी इतनी हो जाए कि आप देखें और तुरंत से क्लिक कर दें। तो आपको अच्छा ही लगा होगा वीडियो, आई होप. तो लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.